Hello everyone, welcome to the channel Current Affairs by Ravi. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Weekly Current Affairs को, यानी कि 18 से लेके 24 मार्च 2024 के बीच का आपका जितना भी इम्पोर्टेंट अपडेट है रिलेटेड टू करंट अफेयर उसको मैं कवर करने वाली हूँ। ये पूरी वीडियो आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होगी, तो उसको लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और at the end of the video मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस भी पूछूँगी जिनके आंसर्स आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो बिना देरी करे शुरू कर लेते हैं वीडियो। और आज की हमारी वीडियो का पहला प्रश्न है, मार्च 2024 में किस मलयालम कवि को उनके काव्य संग्रह जिसका नाम है रुद्र सात्विकम, इसके लिए 33वें सरस्वती सम्मान 2023 के लिए चुना गया है? तो ये चुने गए हैं किसे? Prabha Varma. That is option number जो बी है आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो आपको डायरेक्टली याद रखना है, 33वां सरस्वती सम्मान ये दिया गया है किसको? प्रभा वर्मा को। मतलब ये चुने गए हैं किसके लिए? 33वें सम्मान के लिए। और ये इनके काव्य संग्रह जिसका नाम है रुद्र सात्विकम, उसके लिए इन्हें चुना गया। आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं प्रभा वर्मा जो कि विनर चुने गए हैं 33वें सरस्वती सम्मान के। और इनका काव्य संग्रह ये है आपका रुद्र सात्विकम। अब देखिए मलयालम भाषा के कवि हैं, नाम है प्रभा वर्मा, और इन्होंने 2013 से 2022 के दौरान साहित्य में अपना योगदान दिया है। और बेसिकली जो इनका काव्य संग्रह है रुद्र सात्विकम, ये इनका काफ़ी फेमस है। और अगर हम बात करें सरस्वती सम्मान में, तो बेसिकली इसमें आपको दिया जाता है एक प्रशस्ति पत्र, साथ ही में माँ सरस्वती की एक प्रतीक चिन्ह मिलता है और कैश अमाउंट आपको मिलता है 15 लाख रुपए, यानी कि 15 लाख रुपए कैश, प्रशस्ति पत्र और साथ ही में माँ सरस्वती देवी की प्रतीक चिन्ह यहाँ पर दिया जाता है। किसके अंतर्गत? सरस्वती सम्मान के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन है आपका, महिला प्रीमियर लीग 2024 दैट इज WPL 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? तो देखिए अगर हम बात करें WPL यानी कि विमेंस प्रीमियर लीग, तो ये खिताब ये जीता है पहली बार रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने। तो ऑप्शन नंबर सी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए पहला जो खिताब जीता था ये जीता था मुंबई इंडियंस ने। सेकेंड एडिशन ये अभी हुआ है 2024 में, जिसके विजेता कौन सी टीम रही है? ये रही है आपकी RCB, that is Royal Challengers Bangalore. अब देखिए इसका आयोजन ये कब से कब तक हुआ, तो 23 फरवरी से लेकर 17 मार्च के बीच में इसका आयोजन हुआ है। विजेता की अगर हम बात करें तो रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, जिसकी कप्तान रही है स्मृति मंधाना। उप विजेता की बात करें तो ये थी दिल्ली कैपिटल्स टीम और इसके जो कप्तान हैं वो हैं मेग लेनिन। संस्करण की बात करें तो दूसरा संस्करण था और कुल टीम जो उसमें थी वो थी 5। पहले संस्करण की बात करें तो ये 2023 में हुआ था, जिसकी विजेता ये थी मुंबई इंडियंस और उप विजेता अगेन रही थी कौन? दिल्ली कैपिटल्स। ठीक है, तो ध्यान रहेगा इस बार की जो विनर है वो है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर।
अगला क्वेश्चन है, व्लादिमीर पुतिन किस देश की पांचवी बार प्रधानमंत्री बने हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें व्लादिमीर पुतिन किस देश के पांचवी बार राष्ट्रपति बने हैं, सॉरी, तो ये बने हैं कहाँ के? ये बने हैं रशिया से। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, रशिया में इनका नाम काफ़ी फेमस है, आपने न्यूज़ में काफ़ी सुना होगा, जब यूक्रेन और रशिया का वॉर था तब भी बीच में इनका नाम काफ़ी ज़्यादा सुनने को आपको मिलता है। तो ध्यान रहेगा, इलेक्शन हुए थे, वापस से इन्हें चुना गया। तो रशिया के पांचवीं बार के राष्ट्रपति ये बने हैं व्लादिमीर पुतिन। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अब रशिया की अगर हम बात करें कौन से महाद्वीप में है ये, तो यूरोप महाद्वीप और एशिया महाद्वीप दोनों में लाई करता है। राजधानी की बात करें तो इसकी राजधानी ये है मॉस्को। यहाँ पर जो करेंसी इस्तेमाल होती है वो है आपकी रशिया रूबल। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं इनका नाम है मिखाइल मिशुस्टिन। तो इनका नाम भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक कौन बने हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें पेरिस ओलंपिक के लिए तो पेरिस ओलंपिक अभी होने वाले हैं, जुलाई से स्टार्ट होंगे। 2024 का ये संस्करण रहने वाला है और इसमें भारत के ध्वजवाहक ये बने हैं टेबल टेनिस प्लेयर जिनका नाम है शरत कमल। तो ऑप्शन नंबर बी ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, खेल रत्न पुरस्कार विजेता और साथ ही में दो बार के Commonwealth Games champions table tennis खिलाड़ी हैं शरत कमल। इन्हें पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक के रूप में चुना गया है। अब ये जो क-, पूरा कंडक्ट कराता है पेरिस ओलंपिक, ये कराता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति, जिसकी स्थापना हुई थी 1894 में। मुख्यालय इसका लॉजेन स्विट्जरलैंड में है और अध्यक्ष है इसके थॉमस बाक। अगला क्वेश्चन है, भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो कि है the order of Druk Gyalpo, ये प्राप्त करने वाले पहले विदेशी शासनाध्यक्ष कौन बने हैं? तो देखिए, the order of Druk Gyalpo सबसे इंपॉर्टेंट तो आपका यही आता है। तो ये सम्मान से सम्मानित होने वाले पहले शासनाध्यक्ष ये बने हैं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो ऑप्शन नंबर सी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इमेज में आप देख सकते हैं, यहाँ पर देखिए इन्हें the order of Druk Gyalpo जो कि भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, इससे सम्मानित किया गया है। अब देखिए ये, अ, सम्मान पाने वाले ये पहले विदेशी नेता हैं अगर हम बात करें भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान की, और ये जो सम्मान है इन्हें भूटान के राजा जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक के द्वारा प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, उत्तर प्रदेश ने अपराधियों पर नकेल कसने और जांच में मदद के लिए किस अत्याधुनिक डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो यूपी सरकार ने लॉन्च किया है अपराधियों को पकड़ने और अपनी इन्वेस्टिगेशन की जांच करने के लिए, और इस ऐप का नाम ये है आपका त्रिनेत्र ऐप 2.0। तो ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। तो देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सॉल्यूशन कंपनी है स्टेक टेक्नोलॉजीज, इन्होंने एआई पावर्ड क्राइम जीपीटी जिसका नाम है त्रिनेत्र 2.0 इसको लॉन्च किया है। और ये क्राइम जीपीटी लॉन्च का उद्देश्य बेसिकली सिक्योरिटी को मजबूत करना है, जिससे कि यूपी की पुलिस जो है वो अपराधियों पर नकेल कसने में उन्हें यहाँ पर मदद मिल सके।
अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच में दसवां संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है लामीतिये 2024 का आयोजन ये किया गया है? तो देखिए, अगर हम बात करें संयुक्त सैन्य अभ्यास लामीतिये का दसवां संस्करण, ये बेसिकली हुआ है भारत और सेशल्स के बीच में, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, ये हुआ है 18 से लेकर 27 मार्च के बीच में ये होना है, कहाँ पर? सेशल्स में। और यहाँ पे जो टर्म है लमीतिये, इसका मतलब होता है दोस्ती, ठीक है। और इसमें भारत की तरफ से पार्टिसिपेट किया है इंडियन गोरखा राइफल्स ने, और सेशल्स की तरफ से आ रही है कौन? सेशल्स डिफेंस फोर्स। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, विश्व वानिकी दिवस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि इंटरनेशनल डे ऑफ फॉरेस्ट 2024 ये कब मनाया गया है? तो ये मना है 21 March, that is option number A आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इसकी थीम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये है आपकी forest and innovation, that is one और नवाचार। तो ये आपको ध्यान रखना है, 2024 की ये थीम है। और 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की स्थापना ये की थी संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा, कब? 2013 में, ठीक है। फिर है प्रबोतो सुबियांतो किस देश के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो देखिए, अगर हम बात करें प्रबोवो सुबियांतो, ये बेसिकली चुने गए हैं इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति। तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए, इससे पहले जो वहाँ के राष्ट्रपति थे वो थे जोको विडोडो, इन्हीं का जो है स्थान ले लिया है किसने? प्रबोतो सुबियांतो ने। हालांकि ये अक्टूबर 2024 में पद को ग्रहण करेंगे, तब तक के, के राष्ट्रपति बने रहेंगे कौन? जोको विडोडो। लेकिन नए राष्ट्रपति की घोषणा की जा चुकी है, जिनका नाम आपको ध्यान रखना है। इंडोनेशिया की बात करें, कौन से महाद्वीप में लाई करता है? तो ये एशिया महाद्वीप में लाई करता है। राजधानी इसकी जकार्ता, जो यहाँ पर करेंसी इस्तेमाल होती है वो होती है इंडोनेशियाई रुपया। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। राष्ट्रपति अभी जोको विडोडो है, लेकिन अभी चेंज हो जाएंगे कौन? प्रबोतो सुबियांतो। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में सबसे खुशहाल देश कौन सा बना है? तो ये बना है फिनलैंड, यानी कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट की अगर हम बात करें 2024 में तो most happiest country in the world ये बनी है फिनलैंड, और ये लगातार सातवीं बार दुनिया की सबसे खुशहाल कंट्री बनी है। तो देखिए, लगातार सातवें वर्ष दुनिया का सबसे खुशहाल देश ये बना है कौन सा? फिनलैंड। टॉप थ्री कंट्रीज़ की बात करें तो नाम शुमार है किनका? फिनलैंड का, डेनमार्क का और आइसलैंड का। भारत की बात करें तो भारत का स्थान ये है 126वां और कुल देश यहाँ पर 146, जिसमें आखिरी स्थान ये है अफगानिस्तान का, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है आपका, विश्व गौरैया दिवस यानी कि वर्ल्ड स्पैरो डे 2024 ये कब मनाया गया है? तो ये मना है 20 March, that is option number B. तो देखिए हर साल 20 मार्च को नेचर फॉरएवर सोसाइटी और इकोसिस एक्शन फाउंडेशन के सहयोग से विश्व गौरैया दिवस ये मनाते हैं। कब? हर साल 20 मार्च को। और ये बेसिकली घरेलू गौरैया के पतन के बारे में जागरूकता यानी कि अवेयरनेस को क्रिएट करने के लिए मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में भारत का पहला आयुर्वेदिक रेस्टोरेंट जिसका नाम है सोमा, ये कहाँ शुरू हुआ है? तो देखिए भारत का ये पहला आयुर्वेदिक रेस्टोरेंट है जिसका नाम है सोमा और ये अभी शुरू हुआ है कहाँ पर? नई दिल्ली। तो ऑप्शन नंबर बी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो देखिए सोमा द आयुर्वेदिक किचन ये शालीमार बाग जो कि नई दिल्ली में है, यहाँ के महर्षि आयुर्वेद अस्पताल में स्थापित किया गया और इस रेस्टोरेंट में भारत का ये पहला आयुर्वेदिक किचन है। सोमा द आयुर्वेदिक किचन में जो बेसिकली वहाँ पर कस्टमर आते हैं उनको उनकी हेल्थ के अकॉर्डिंग, उनके स्वास्थ्य के अकॉर्डिंग यहाँ पर खाना दिया जाता है। फिर चंद्रयान तीन मिशन में उल्लेखनीय उपलब्धियों के लिए एविएशन वीक लॉरिएट्स अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो चंद्रयान थ्री मिशन के लिए बेसिकली सम्मानित हुआ है कौन? ISRO, that is option number A. तो देखिए इसरो की ओर से पुरस्कार अमेरिका में भारतीय जो दूतावास हैं जिनका नाम है श्री प्रिया रंगनाथन, उन्होंने स्वीकार किया है। अभी मिला है इसरो को। तो इसरो के बारे में अगर हम जानें तो सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म होती है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन, that is Indian Space Research Organisation, जिसकी स्थापना हुई थी सिक्सटीन फिफ्टीन ऑफ अगस्त 1969 में और इसका मुख्यालय ये है आपका बेंगलुरु में और वर्तमान जो इसके अध्यक्ष हैं वो है एस सोमनाथ। अगला क्वेश्चन है, संजय मुखर्जी को किस राज्य के पुलिस महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो देखिए अभी पश्चिम बंगाल के पुलिस महानिदेशक ये बने हैं संजय मुखर्जी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय मूल के लियो वराडकर किस देश के प्रधानमंत्री थे जिन्होंने मार्च 2024 में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है? तो ये बेसिकली जो प्रधानमंत्री थे ये कौन सी कंट्री के थे? तो ध्यान रखना इनका संबंध था आयरलैंड से। ऑप्शन नंबर सी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए भारतीय मूल के लियो वराडकर ने आयरलैंड के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया है और उन्होंने सत्तारूढ़ फाइन गेल पार्टी के नेता की सदस्यता भी छोड़ दी है। 2017 में देश के पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री ये बने थे और सबसे कम उम्र में इस पद को संभालने वाले व्यक्ति भी कौन थे? लियो वराडकर, जो कि आयरलैंड के प्रधानमंत्री थे और जिन्होंने अभी अपने पद से इस्तीफा दे दिया।
अगला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में तेलंगाना के राज्यपाल और पुडुचेरी के उपराज्यपाल के रूप में अतिरिक्त प्रभारी किसने संभाला है? तो ये संभाला है सीपी राधाकृष्णन ने, ऑप्शन नंबर ए। देखिए अभी तमिलिसाई सौंदरराजन जो वहाँ की पूर्व राज्यपाल और पुडुचेरी की पूर्व उपराज्यपाल थी, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और इन्होंने अपना इस्तीफा किसे सौंपा था? तो ये राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को दिया था, जिसके बाद से अब अतिरिक्त जो प्रभार है संभाला है किसने? सीपी राधाकृष्णन ने। और सीपी राधाकृष्णन की बात करें तो ये ऑलरेडी झारखंड के वर्तमान गवर्नर हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर बात आई है तेलंगाना की, तो अभी यहाँ के जो मुख्यमंत्री अपॉइंट हुए थे ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जिनका नाम है रेवंत रेड्डी और इस स्टेट की स्थापना ये हुई थी साल 2014 में। फिर है गगनयान अंतरिक्ष उड़ान मिशन के दौरान में अंतरिक्ष यात्रियों की सहायता के लिए विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के द्वारा कौन सा ऐप विकसित किया गया? तो इस ऐप का नाम है Sakhi app, that is option number C. तो सखी ऐप को लॉन्च किया गया वी एस एस सी के द्वारा, यानी कि विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर के द्वारा, जिसमें जो गगनयान अंतरिक्ष उड़ान भरने वाले चार क्रू मेंबर हैं उनके लिए यहाँ पर ये बेसिकली विकसित किया गया है और नाम है इसका सखी ऐप। अब सखी का फुल फॉर्म तो ये space borne assistant and knowledge hub for crew interaction और इसका उद्देश्य है सखी अंतरिक्ष यात्रियों को तकनीकी दस्तावेजों और प्रशिक्षण मैनुअल तक डिजिटल पहुँच पहुँच को प्रदान करना, जिससे बोझिल मैनुअल दस्तावेजीकरण की आवश्यकता समाप्त हो जाती है। मतलब बेसिकली वो हाथ में अपना पूरा दस्तावेज डॉक्यूमेंटेशन उसको उठाकर नहीं चलेंगे, बेसिकली एक ऐप के थ्रू वो अपने आप को नेविगेट कर सकते हैं। फिर एक किस बैंक ने पेरिस ओलंपिक के लिए भारत ओलंपिक संघ के साथ साझेदारी की है? तो वो की है यश बैंक ने, that is option number A. तो देखिए यहाँ पर यश बैंक के साथ में साझेदारी किसने की है? भारतीय ओलंपिक संघ ने के साथ किसने की है? यश बैंक ने। यश बैंक की बात करें तो भारत में कार्यरत निजी क्षेत्र का एक बैंक है जिसकी स्थापना ये हुई थी साल 2014 में और इसके जो संस्थापक हैं वो है राणा कपूर और अशोक कपूर। फिर है विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस, यानी कि वर्ल्ड डाउन सिंड्रोम डे, ये कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं 21 March, that is option number A. तो देखिए 2012 में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा आधिकारिक तौर पर विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस की घोषणा की गई थी और ये जो बेसिकली दिवस है ये अवेयरनेस को क्रिएट करता है किसमें, जो आपका डाउन सिंड्रोम के बारे में यहाँ पर आपको ये जानकारी प्रदान करता है। डाउन सिंड्रोम क्या होता है? तो एक ऐसी परिस्थिति, एक ऐसी स्थिति, एक ऐसी सिचुएशन होती है जिसमें एक बच्चा एक अतिरिक्त इक्कीसवें क्रोमोसोम्स के साथ में पैदा होता है। देखिए हमारी बॉडी में कितने क्रोमोसोम्स होते हैं, तो यहाँ पर बेसिकली तेईस पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, जिसमें यहाँ पर बात हुआ है कि जो इक्कीसवें गुणसूत्र के साथ में वो पैदा होता है।
तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला आपका क्वेश्चन है, मार्च 2024 में माइक्रोसॉफ्ट का नया एआई प्रमुख की किसे नियुक्त किया गया है? तो माइक्रोसॉफ्ट के नई एआई प्रमुख ये नियुक्त हुए हैं कौन? इनका नाम है Mustafa Suleyman, that is option number A. Microsoft की बात करें, स्थापना हुई थी 1975, मुख्यालय है यूएसए में, संस्थापक है बिल गेट्स और पॉल एलन, और ये सीईओ ये है सत्या नडेला, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फिर प्रसार भारती के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये बने हैं Navneet Kumar Sehgal, that is option number D. तो देखिए नवनीत कुमार सहगल जो है वो पूर्व अध्यक्ष जो है ए सूर्य प्रकाश उनका स्थान लेंगे। और अगर हम बात करें प्रसार भारती की, तो ये एक सरकारी प्रसारण केंद्र है जिसकी स्थापना ये हुई थी 1997 में, और प्रथम अध्यक्ष जो थे वो थे निखिल चक्रवर्ती। फिर ये मार्च 2024 में भारत में वैश्विक आध्यात्मिकता सम्मेलन का आयोजन ये कहाँ किया गया? तो ये हुआ है आपका हैदराबाद तेलंगाना में, that is option number A. इसकी थीम आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि inner peace to the world peace, और ये कहाँ पर हुआ है? तो कान्हा शांतिवनम, जो कि विश्व के सबसे बड़े ध्यान केंद्र के रूप में जाना जाता है, वहीं पर इसका जो है आयोजन किया गया। कब से कब तक? 14 से लेकर 17 मार्च 2024 के बीच में। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में भारत निर्वाचन आयोग की राष्ट्रीय दिव्यांगजन आइकन यानी कि नेशनल पीडब्ल्यूडी आइकन ये कौन बनी है? तो ये बनी है शीतल देवी, जो कि भारतीय पैरा तीरंदाज हैं। तो ध्यान रखेंगे शीतल देवी इसका सही आंसर होगा, that is option number A. निर्वाचन आयोग की बात करें, स्थापना हुई थी 1950, मुख्यालय है दिल्ली में। अभी जो वर्तमान आयुक्त हैं निर्वाचन आयुक्त वो हैं राजीव कुमार, और अन्य आयुक्त की बात करें तो उसमें नाम शुमार है ज्ञानेश कुमार और सुखबीर संधू का। फिर है भारत और किस देश के बीच में युद्धाभ्यास टाइगर ट्रम्प ये इसका आयोजन किया गया है? तो ये हुआ है किस किस के बीच में? तो इसका सही आंसर है भारत और America, that is option number A. कब से कब तक हुआ है? तो 18 से 13 मार्च के बीच में इसकी शुरुआत होगी, और इसका उद्देश्य है मानवीय सहायता और आपदा राहत अभियानों के संचालन के लिए अंत परस्परता विकसित करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में संगीत कलानिधि पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? तो संगीत कला निधि से सम्मानित हुए हैं कौन? जिसका नाम है T M Krishna, that is option number A. क्यों दिया गया है? तो ये दिया गया है कृष्णा को संगीत के क्षेत्र में कई उल्लेखनीय कार्यों के लिए सम्मान दिया गया, और नीना प्रसाद का 2024 के लिए नृत्य कलानिधि पुरस्कार के लिए चयन किया गया। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर छठी वार्षिक विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट के अनुसार 2024 में विश्व स्तर पर सबसे प्रदूषित महानगरीय क्षेत्र कौन सा बना है? तो ये बना है बेगूसराय, जो कि कहाँ पर है? बिहार में। तो ऑप्शन नंबर डी आपको ध्यान रखना है। तो देखिए I Q air के द्वारा ये जारी रिपोर्ट है जिसके अनुसार जो शीर्ष तीन देश हैं दुनिया के सबसे प्रदूषित, उसमें भारत भी आता है। पहले पर है बांग्लादेश, फिर आता है पाकिस्तान और फिर आता है बांग्लादेश। और ये भी ध्यान रखना है 2018 से लगातार चार वर्षों तक दुनिया की सबसे प्रदूषित राजधानी का दर्जा ये दिया गया है किसको? नई दिल्ली को।
फिर ऑल इंडिया रेडियो की नई महानिदेशक कौन बनी है? तो ये बनी है Mausami Chakraborty, that is option number A. All India Radio की बात करें तो स्थापना हुई थी 1936 में, संस्थापक है भारत सरकार, मुख्यालय है नई दिल्ली में, ये आपको ध्यान रखना है। फिर यूरोपीय देश जिसका नाम है वेल्स, इसके नए पहले अश्वेत नेता कौन बने हैं? तो ये बने हैं Vaughan Gething, that is option number C. तो देखिए वोंग गेथिंग वेल्स के नए प्रथम मंत्री बने हैं और किसी यूरोपीय देश का नेतृत्व करने वाले पहले अश्वेत व्यक्ति भी बने हैं। इनका संबंध किस पार्टी से है? तो इनका संबंध है वेल्स लेबर पार्टी से। अगला क्वेश्चन है, मार्च 2024 में भारत सरकार की प्रवक्ता यानी कि स्पोक पर्सन के रूप में किसे चुना गया है? तो ये चुनी गई है Shefali B Saran, that is option number B. तो देखिए सूचना और प्रसारण मंत्रालय की जानकारी के अनुसार Shefali B Saran press information bureau की प्रधान महानिदेशक का पदभार संभालेंगी और 2014 के बाद में शेफाली बी सरन पीआईबी की प्रधान निदेशक बनने वाली पहली महिला ऑफिसर होंगी। अगला है, मार्च 2024 में भारत में पहली बार किस शहर में फार्मूला चार कार रेसिंग कार्यक्रम का आयोजन ये किया गया? तो उसका सही आंसर है Srinagar Jammu Kashmir, that is option number A. तो एक श्रीनगर जम्मू कश्मीर में फार्मूला फोर रेसिंग इवेंट का आयोजन ये federation of motor club of India के द्वारा किया गया है और इस कार्यक्रम में डल झील के किनारे इसका आयोजन किया जाना है। और इसमें जो न्यूनतम आयु होती है शामिल होने के लिए वो होती है न्यूनतम आयु पंद्रह वर्ष। फिर है इंडियन वेल्स एटीपी मास्टर्स एक हज़ार में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये जीता है किसने? इनका नाम है Carlos Alcaraz, that is option number B, जो कि संबंध रखते हैं कौन सी कंट्री से? स्पेन से। और वहीं बात करें महिला एकल का खिताब तो ये जीता है ईगा स्वेटेक ने। अगला है अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस, that is international happiness day, ये कब मनाते हैं? तो ये मनाते हैं 20 March, that is option number D. Theme इसके लिए इंपॉर्टेंट है आपकी, इसकी थीम है reconnecting for happiness building resilient communities और पहली बार ये मना था 2013 में। अगला क्वेश्चन है, भारत के किस महान बिलियर्ड्स खिलाड़ी को वर्ल्ड्स बिलियर्ड्स म्यूजियम के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया? तो इनका नाम है Pankaj Advani, that is option number D. ये जो म्यूजियम है ये कहाँ पर है? तो चीन के सांगराव शहर में ये है। और अगर हम बात करें पंकज आडवाणी की तो उन्होंने 26 वर्ल्ड टाइटल अपने नाम किए हैं। फिर है मार्च 2024 में रूस में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जो नियुक्त हुए हैं इनका नाम है विनय सक विनय कुमार। तो ऑप्शन नंबर जो बी है ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो विनय कुमार ये बने हैं अभी भारत के अगले राजदूत कहाँ पर?
रशिया में। और ये वर्तमान में राजदूत कहाँ के हैं? ये म्यांमार के राजदूत हैं अभी वर्तमान में। अगला है मार्च 2024 में चमेली देवी जैन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित हुए हैं ग्रीष्मा कुठार और Ritika Chopra, that is option number C, यानी कि बोथ ए एंड बी इसका सही आंसर होगा। तो देखिए वर्ष की उत्कृष्ट महिला मीडिया पर्सन के लिए चमेली देवी पुरस्कार ये आ, किसे दिया गया है? तो ये स्वतंत्र पुरस्कार पत्रकार हैं ग्रीष्मा कुठार उन्हें, और इंडियन एक्सप्रेस की रितिका चोपड़ा को ये पुरस्कार दिया गया है। अब देखिए हमारी दो पीडीएफ हैं आपकी यहाँ पर, राज्य व्यवस्था और संविधान यानी कि Polity की। टॉप मोस्ट 5000 क्वेश्चंस आपके लिए यहाँ पर अवेलेबल हैं। इसके अलावा आपके करंट अफेयर की लास्ट टू मंथ की पीडीएफ है, इसको भी आप परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, अदरवाइज आप डायरेक्टली वेबसाइट को विजिट कीजिए जो कि है W W W dot Ravi books P D F dot com. इसके अलावा आप हमारे एंड्रॉइड एप्लीकेशन ऐप पर भी जा सकते हैं जो कि Ravi study I Q G K के नाम से, जाकर जहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर का क्विजेस देखने के लिए मिलेगा। साथ ही में टॉपिक वाइज क्विजेस भी आपको यहाँ पर अवेलेबल होगा। तो पूरा लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। अब वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ जो कि है महिला वैज्ञानिकों और संकाय सदस्यों के लिए किस सो रिसर्च किसने sea research network in India that is Sherni को लॉन्च किया है। तो ये क्या है? विश्वविद्यालय अनुदान आयोग दैट इज़ यूजीसी. तो ऑप्शन नंबर ए आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो शेरनी इसकी फुल फॉर्म ही है sea research network in India, और इसका मुख्य उद्देश्य है महिला संकाय सदस्यों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर का विशेषज्ञ का निर्माण करना, और इसमें विभिन्न क्षेत्रों में दूसरे वैज्ञानिकों और संकाय सदस्यों को जोड़ा जाएगा, जिससे वे उनके काम करने रिसर्च के अनुभवों को आदान प्रदान कर सकेंगे। फिर है मार्च 2024 में ईटी कॉर्पोरेट उत्कृष्टता पुरस्कार 2023 के लिए कंपनी ऑफ द ईयर से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित हुआ है एसबीआई दैट इज़ भारतीय स्टेट बैंक। तो ऑप्शन नंबर बी आपको ध्यान रखना है। क्यों दिया गया है? तो भारत के सबसे बड़े वाणिज्यिक बैंक भारतीय स्टेट बैंक को घाटे से पुनः लाभ कमाने के लिए इसको ये अवार्ड दिया गया है। इसके वर्तमान अध्यक्ष आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि दिनेश कुमार खारा। फिर है डायना मेमोरियल अवार्ड, ये किसे दिया गया 2024 में? तो ये दिया है उदय भाटिया जो कि दिल्ली से हैं और मानसी गुप्ता जो कि हरियाणा से हैं। That is option number D, both A and B. तो देखिए जो अवार्ड है वो लंदन के विज्ञान संग्रहालय में प्रिंस विलियम के द्वारा दिया गया और इसमें जो है उदय भाटिया और मानसी गुप्ता के साथ साथ दुनिया भर के 20 लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। क्यों दिया गया? तो ये राजकुमारी डायना की स्मृति में प्रति दो वर्ष में एक बार देते हैं और इस पुरस्कार के विश्व में असाधारण युवाओं को उनके सामाजिक कार्यों के लिए दिया जाता है। फिर भारतीय सेना ने एक नए अधिकृत A H sixty four E Apache लड़ाकू हेलीकॉप्टर्स को संचालित करने के लिए अपना पहला स्क्वाड्रन जिसका नाम है four five one aviation squadron, ये कहाँ बनाया है? तो इन्होंने ये बनाया है Jodhpur, Rajasthan, that is option number C.
तो देखिए स्क्वाड्रन का गठन ये भारतीय सेना विमान के महानिदेशक लेफ्टिनेंट जनरल अजय सूरी और बोइंग के अधिकारियों की उपस्थिति में किया गया और नाम इसका आपको ध्यान रखना है जो कि है four five one aviation squadron. फिर उत्तर प्रदेश के गृह सचिव कौन बने हैं? तो ये बने हैं Deepak Kumar, that is option number D. फिर मार्च 2024 में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन दैट इज़ इसरो ने रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के लैंडिंग मिशन के सफल टेस्टिंग की है। इसे क्या नाम दिया गया? तो इसे नाम दिया गया है Pushpak, that is option number A. तो देखिए ये जो बेसिकली कहाँ से हुआ है, कर्नाटक के चैलकेरे में हुआ है और ये रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल का तीसरा लैंडिंग मिशन था। फिर है इंडियन बैंक एसोसिएशन के प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी ये कौन बने हैं? तो इनका नाम है M V Rao, that is option number B. तो देखिए एम वी राव जो है वो बेसिकली अतुल कुमार गोयल का स्थान लेंगे जो वर्तमान में पंजाब नेशनल बैंक के प्रबंध निदेशक हैं। आईबीए की बात करें तो ये भारत में कार्यरत बैंकों को और वित्तीय संस्थानों को मतलब वित्तीय संस्थानों का एक संघ है जिसकी स्थापना हुई थी 1946 में और मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में। फिर किस युवा आलोचक को उनतीसवें देवी शंकर अवस्थी सम्मान 2024 से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित हुए हैं कौन? इनका नाम है Nishant, that is option number D. क्यों दिया गया? तो इनकी एक आलोचना पुस्तक है जिसका नाम है कविता पाठ आलोचना, उसके लिए इन्हें ये पुरस्कार दिया गया है। अब अगर हम बात करें डॉक्टर देवी शंकर अवस्थी की, तो ये हिंदी के साहित्य के प्रख्यात आलोचक थे और ये किसी भी युवा आलोचक को हिंदी आलोचना के लिए पुरस्कार दिया जाता है। फिर है विश्व वाटर दिवस, ये कब मनाते हैं यानी कि विश्व जल दिवस, तो ये मना है 22 March, that is option number A आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। इसकी थीम आपके लिए इंपॉर्टेंट है जो कि है world for water for peace यानी कि शांति के लिए जल। और इसका जो मुख्य फोकस है वो जो आपकी एस डी जी गोल्स होते हैं उनका समर्थन करना है और जो 2030 तक सभी के लिए साफ जल और स्वच्छता उपलब्ध कराने का लक्ष्य निर्धारित करता है। फिर है विश्व कविता दिवस, ये हम कब मनाते हैं? तो अगर हम बात करें वर्ल्ड पोइट्री डे 2024, तो ये मनता है 21 March, that is option number D. Theme इसकी क्या है? तो इसकी थीम है standing on a shoulder of a giant यानी कि विशाल कंधों पर खड़े होना। उद्देश्य क्या है इसका? विश्व में कविताओं के लेखन, पठन, प्रकाशन और शिक्षण के बारे में लेखकों को प्रोत्साहित करना। फिर है भारत मोजाम्बिक और किस देश के बीच में अभ्यास आईएमटी ट्राइलेट 2024 के दूसरे संस्करण का आयोजन किया गया? तो ये हुआ है भारत, मोजाम्बिक और तंजानिया के बीच में, that is option number A. अगर हम बात करें आईएमटी ट्राइलेट की, तो ये दूसरा संस्करण होगा जो कि आयोजित हो रहा है 21 से लेकर उनतीस मार्च के बीच में, कहाँ पर? तंजानिया के ज़ंजीबार और मोजाम्बिक के मापुतो में। तो ये आपको ध्यान रखना है। भारत का प्रतिनिधित्व ये किया है आईएनएस तीर और आईएनएस सुजाता के द्वारा इसका प्रतिनिधित्व किया जाएगा।
फिर March 2024 में भारतीय सरकार ने हाइती से भारतीयों को बचाने के लिए किस ऑपरेशन को शुरू किया है? तो इस ऑपरेशन का नाम है operation Indravati, that is option number D. तो देखिए, भारत सरकार के द्वारा हिंसाग्रस्त कैरेबियाई देश हैती में फंसे भारतीयों को पड़ोसी देश डोमिनिकन गणराज्य में स्थानांतरित करने के लिए ऑपरेशन इंद्रावती ये शुरू किया गया है। फिर March 2024 में भारत ने किस दक्षिणी अमेरिकी देश के साथ में पहली बार दो प्लस दो वार्ता में भाग लिया है? तो ये भाग लिया है ब्राज़ील के साथ में, that is option number A. और इसमें बेसिकली यहाँ पर बात हुई है किस चीज़ के बारे में, ऊर्जा, महत्वपूर्ण खनिज प्रौद्योगिकी, आतंकवाद रोध सहित कई विभिन्न क्षेत्रों में यहाँ पर बात की गई है। फिर इंडियन स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसके नए अध्यक्ष ये बने हैं Naveen Jindal, that is option number A. अगर हम बात करें इंडियन स्टील एसोसिएशन की, तो इसकी स्थापना ये हुई थी साल 2014 में, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। फिर March 2024 में शोधकर्ताओं ने केरल के तट पर गहरे समुद्र में एक आइसोपोड की एक नई प्रजाति की खोज की है। इसका नाम ये किस संगठन के नाम पर रखा गया? तो इसका नाम है क्या? आ, इसका नाम मैं आपके आपको आगे बताऊंगी, लेकिन ये नाम रखा गया है इसरो के ऊपर, that is option number B. और इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है ब्रूस्थोहा इसरो। तो यहाँ पर देखिए इसरो यहाँ पर नाम इस्तेमाल किया गया है और ये बेसिकली छोटा क्रस्टेशियन है जिस जो कि मछलियों को खाता है। अगर हम बात करें इसरो की, तो मुख्यालय बेंगलोर में है, स्थापना इसकी हुई थी 1969 में और अध्यक्ष इसके एस सोमनाथ। फिर national internet exchange of India that is NIXI और माइटी द्वारा आगामी सार्वभौमिक स्वीकृति दिवस के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया? तो इस पोर्टल का नाम है क्या? Bhasha net portal, that is option number D. तो देखिए सार्वभौमिक स्वीकृति दिवस सबसे पहले जाने कब मनाते हैं? तो ये मनेगा 28 March को और इसका कार्यक्रम होने वाला है, जो इस कार्यक्रम का विषय है ये है भाषा नेट सार्वभौमिक स्वीकृति की ओर प्रोत्साहन, और ये हुआ है कहाँ पर? नई दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में। फिर ये March 2024 में किस अंतरिक्ष एजेंसी के गया दूरबीन ने शिव और शक्ति नामक दो तारों के प्राचीन धाराओं की खोज की है? तो ये की है ई एस ए यानी कि European space agency, that is option number D. तो देखिए लगभग 12 अरब पूर्व बनी एक खगोलीय संरचनाएं हमारी आकाशगंगा के निर्माण में योगदान प्रदान करती है और जर्मनी के हीडलबर्ग में Max Planck Institute for Astronomy की ख्याति मल्हान के नेतृत्व में इनकी खोज की गई है। फिर March 2024 में लेबनान में आयोजित W T T feeder Beirut 2024 table tennis tournament में पुरुष एकल का खिताब किस भारतीय ने जीता है? तो इनका नाम है G Sathiyan, that is option number A. आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। महिला एकल की बात करें तो ये जीता है चीन की जिया लियान नी ने और मिश्रित युगल की बात करें तो ये जीता है दिया चितले और मानुष शाह ने।
फिर एक किस राष्ट्रीय एथलीट ने कैलिफोर्निया में दस हज़ार मीटर दौड़ में सोलह साल राष्ट्रीय रिकॉर्ड को तोड़ा है, सोलह साल पुराना राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ा है? तो ये तोड़ा है गुलबीर सिंह ने, that is option number B. Gulbir Singh basically Uttar Pradesh के हैं और इन्होंने अमेरिका के कैलिफोर्निया के सैन जुआन कैपिस्ट्रानो में आयोजित द टेन दो हज़ार चौबीस एथलेटिक्स मीट में पुरुषों की दस हज़ार मीटर दौड़ में सोलह साल रिकॉर्ड यहाँ पर, सोलह साल पुराना रिकॉर्ड यहाँ पर तोड़ दिया है। उन्होंने सत्ताईस मिनट अड़तालीस पॉइंट इक्यासी सेकंड का समय लेकर सुरेंद्र कुमार द्वारा 2008 में स्थापित अट्ठाईस मिनट ज़ीरो दो पॉइंट एट नाइन सेकंड का कीर्तिमान ये तोड़ दिया है। फिर World Wide Fund for Nature के अनुसार 2024 में किस दिन अर्थ आवर डे ये मनाया जाएगा? तो ये मनेगा 23 मार्च में, that is option number C. तो देखिए अगर हम बात करें अर्थ आवर डे एक वैश्विक कार्यक्रम है जो जलवायु परिवर्तन के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है और ये 2023, 2024 में ये मनेगा 23 मार्च को, कब से कब तक? साढ़े आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक। फिर लोकतंत्र के लिए तीसरे शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन ये कहाँ किया गया है? तो इसका आयोजन ये हुआ है दक्षिण Korea, that is option number A. आयोजन इसका होगा हुआ है 18 से 20 मार्च के बीच में, संस्करण था इसका तीसरा। और देखिए शिखर सम्मेलन की शुरुआत ये हुई थी साल 2021 में किसके द्वारा? अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश की पहली auto in plant railway siding का शुभारंभ ये कहाँ पर किया है? तो ये किया है इन्होंने कहाँ पर? तो इसका सही आंसर है Gujarat, that is option number B. तो देखिए ऑटोमोबाइल कंपनी है मारुति सुजुकी, उसने गुजरात के हांसलपुर प्लांट में भारत का पहला in plant railway siding project आरंभ किया है, जिसका महत्व है इस प्लांट के चालू होने से मारुति सुजुकी अब सड़क के बजाय ट्रेन के द्वारा अपनी कार्य जो है देश के विभिन्न भागों में भेज सकेगी। अगला क्वेश्चन है आपका, मार्च 2024 में किस संगठन ने नो योर क्रेडिट ऐप को लॉन्च किया? तो नो योर कैंडिडेट में, सॉरी, इसमें आप बेसिकली अपने कैंडिडेट्स के बारे में जान सकते हैं। ये लॉन्च किया किसने? निर्वाचन आयोग ने। तो देखिए ये एक ऐप मतदाताओं को ये पता लगाने में सक्षम करता है कि उसके निर्वाचन क्षेत्र में जो कैंडिडेट खड़ा है उसका कोई आपराधिक रिकॉर्ड है या नहीं। फिर है पूनावाला फिनकॉर्प के नए एमडी और सीईओ ये कौन बने हैं? तो ये बने हैं Arvind Kapil, that is option number D. तो देखिए स्थापना इसकी हुई थी 1988 में, मुख्यालय इसका पुणे महाराष्ट्र में है और अध्यक्ष है इसके आधार पूनावाला। फिर है मार्च 2024 में शोधकर्ताओं ने मंगल ग्रह पर सबसे बड़े ज्वालामुखी की खोज की है, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम रखा गया है नॉक्टिक्स ज्वालामुखी, that is option number A. तो नॉक्टिक्स नाम का यह ज्वालामुखी उनतीस हज़ार छः सौ फीट ऊंचा और लगभग साढ़े चार सौ किलोमीटर चौड़ा है। ये विशाल ज्वालामुखी पूर्वी नॉक्टिक्स लैम्बिरेथियंस क्षेत्र के भीतर मंगल के भू भूमध्य रेखा के ठीक दक्षिण में स्थित है, इसलिए इसका नाम भी नॉक्टिस रखा गया है। फिर मतदान को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में मिशन 414 अभियान को शुरू किया गया? तो ये हुआ है हिमाचल प्रदेश में, that is option number D.
तो देखिए बेसिकली इसमें लोगों को जागरूक करना है मतदाता मतदाता को लेकर, यानी कि वोटिंग को लेकर। और इसमें देखिए जिसमें लास्ट लोकसभा चुनाव में जहाँ पर साठ परसेंट से कम भागीदारी हुई थी, उन 414 केंद्रों में इसकी शुरुआत की गई है। फिर है महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित हुई हैं कौन? इनका नाम है doctor Uma Rele, that is option number A. तो देखिए मुंबई में नालंदा नृत्य कला महाविद्यालय की प्रतिष्ठित प्राचार्य डॉक्टर उमा रेले को प्रतिष्ठित महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। क्यों दिया गया? तो भारतीय शास्त्रीय नृत्य विशेष रूप से भरतनाट्यम के क्षेत्र में उनके अमूल्य योगदान के लिए ये अवार्ड उन्हें दिया गया है। अगला क्वेश्चन है आपका, मार्च 2024 में जिनेवा में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो इसका प्रतिनिधित्व ये किया है डॉक्टर नीरज मित्तल ने, that is option number B आपको ध्यान रखना है। आयोजन ये हुआ अट्ठारह से लेकर बीस मार्च के बीच में और इसमें भारत को रिप्रेजेंट किया है डॉक्टर नीरज मित्तल ने। फिर मार्च 2024 में किस देश ने डिस्पोजेबल ई सिगरेट्स और वेप्स पर प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया New Zealand, that is option number B. और इसमें देखिए अट्ठारह से कम वर्ष के जो आयु के बच्चे हैं उनको अगर आप ये बेचते हैं तो उन पर अधिक जुर्माना यहाँ पर लगाया जाएगा। और न्यूजीलैंड के अलावा ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड किंगडम भी ऑलरेडी इन सब प्रोडक्ट्स पर बैन लगा चुका है। फिर संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन दैट इज कॉप 28 के किस अध्यक्ष को सीरा वीक लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो ये सम्मानित हुए हैं Sultan Al Jaber, that is option number A. COP 28 के अध्यक्ष रहे हैं ये डॉक्टर सुल्तान अहमद अल जाबेर। भारत का प्रतिनिधित्व ये किया है नरेंद्र मोदी जी ने और कॉप 29 ये होनी है बाकू अजरबैजान में। कॉप की अगर हम बात करें यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़, तो ये बेसिकली पृथ्वी शिखर सम्मेलन, रियो शिखर सम्मेलन या फिर रियो सम्मेलन के नाम से भी जानते हैं। और कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी सम्मेलन में वो देश शामिल होते हैं जिन्होंने उन्नीस सौ बयानवे में रियो डी जेनेरियो में हुए मूल सम, जलवायु समझौते पर हस्ताक्षर किए थे। फिर अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने किस देश के एथलीटों को पेरिस ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में राष्ट्रों की परेड में भाग लेने से प्रतिबंध लगाया है? तो ये लगाया रूस और बेलारूस को, ऑप्शन नंबर ए। फिर एक किस देश के राष्ट्रपति वो वांग थुओंग ने एक साल के कार्यकाल के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो ये राष्ट्रपति थे कहाँ के? वियतनाम के, that is option number D. तो देखिए वो वान थियोंग ने मार्च 2023 से मार्च 2024 तक वियतनाम के बारहवें राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया है और वो वांग थियोंग वियतनाम के इतिहास के इस पद पर रहने वाले सबसे युवा और सबसे कम समय के व्यक्ति थे।
फिर है दामोदर राउत किस राज्य के पूर्व मंत्री थे जिनका मार्च 2024 में तिरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो इनका संबंध था उड़ीसा से, that is option number B. तो देखिए उड़ीसा के पूर्व मंत्री रह चुके, सात बार के विधायक हैं। दामोदर राउत का भुवनेश्वर के एक अस्पताल में मार्च 2024 में तिरासी वर्ष की आयु में यहाँ पर निधन हो गया है। फिर बिहार दिवस से कब मनाते हैं? तो बिहार दिवस की बात करें, ये मनता है 22 March, that is option number A. Bihar की बात करें, स्थापना हुई थी 1912 में 22 मार्च को, लेकिन राज्य का दर्जा ये मिला था 26 जनवरी 1950 में। राजधानी है इसकी पटना, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और राज्यपाल तो ये है राजेंद्र आर्लेकर। फिर है मार्च 2024 में नॉर्थ ईस्ट गेम 2024 के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये हुआ है अरुणाचल सॉरी नागालैंड में, that is option number B. तो देखिए प्रतिवर्ष मतलब प्रति चार वर्ष के बाद इसका आयोजन होता है, जिसमें आठ पूर्वोत्तर राज्य जो कि अरुणाचल प्रदेश है, असम है, मणिपुर है, मेघालय है, मिजोरम है, नागालैंड है, सिक्किम और त्रिपुरा, इन सभी के एथलीट जो है यहाँ पर पार्टिसिपेट करते हैं। तो ये थे आपके top most seventy question of this week. Hopefully आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अब आपसे मैं पूछती हूँ टेस्ट के दो क्वेश्चन जिसके आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे। तो पहला क्वेश्चन है आपका, महिला प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है, ये आपको बताना है। और दूसरा क्वेश्चन है आपका, पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत के ध्वजवाहक कौन बने हैं, तो इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। इसके अलावा हमारी दो पीडीएफ हैं जो कि आपकी करंट अफेयर की है और पॉलिटी के, जिसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ, आप इनको भी परचेज़ कर सकते हैं। लिंक आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके अलावा मोबाइल एप्लीकेशन ऐप है जिसका आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपली आपको टाइप करना है Ravi study I Q G K और आप वहाँ पर इस ऐप को अवेल कर सकते हैं। इसमें आपको डेली करंट अफेयर साथ ही में आपको यहाँ पर टॉपिक वाइज क्विजेस भी देखने के लिए मिलेंगे। तो आज के लिए इतना ही है। Thank you so much, have a good day, wish you all the very best for your exams.